उड़ीसा के खुर्दा में एक BJP प्रत्याशी को EVM से तोड़फोड़ करने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। दरअसल EVM में खराबी के कारण उन्हें वोट डालने के लिए काफी देर तक लाइन में इंतजार करना पड़ा था। चिल्का के BJP विधायक Prashant Jagdev को इस बार खुर्दा विधानसभा सीट से मैदान में उतारा गया है। उड़ीसा में लोकसभा के साथ विधानसभा का भी चुनाव हो रहा है। ये घटना शनिवार को बेगुनिया विधानसभा क्षेत्र के बोलाघाट ब्लॉक के कौरीपटना बूथ नंबर 114 पर हुई। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक Prashant Jagdev अपनी पत्नी के साथ बूथ पर गए थे, लेकिन EVM खराब होने के कारण उन्हें वोट डालने के लिए कुछ देर इंतजार करना पड़ा। अधिकारियों ने कहा कि उनके और पीठासीन अधिकारी के बीच बहस होने लगी। इसी बीच उन्होंने EVM को मेज से खींच दिया और वह गिरकर टूट गई। पुलिस अधीक्षक अविनाश कुमार ने कहा कि विधायक को पीठासीन अधिकारी की शिकायत के आधार पर गिरफ्तार कर लिया गया है। एसपी ने कहा कि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम के अलावा जगदेव पर आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। कोर्ट ने Prashant Jagdev को न्यायिक हिरासत में भेज दिया और फिलहाल वह खुर्दा जेल में बंद है। अविनाश कुमार ने कहा कि पीठासीन अधिकारी ने अपनी शिकायत में आरोप लगाया कि विधायक ने बूथ पर गड़बड़ी की, मतदान प्रक्रिया में बाधा डाली और मतदान कर्मियों के साथ दुर्व्यवहार किया। उन्होंने कहा कि हमने जिला निर्वाचन अधिकारी से घटना के सीसीटीवी फुटेज की जांच करने का अनुरोध किया है। वहीं एक BJP नेता ने दावा किया कि Prashant Jagdev पर लगे आरोप राजनीति से प्रेरित हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि पीठासीन अधिकारी ने कई मतदाताओं के साथ दुर्व्यवहार किया और विधायक के साथ भी ऐसा ही हुआ। हालांकि राज्य की सत्तारूढ़ बीजेडी ने भी मुख्य निर्वाचन अधिकारी के पास शिकायत दर्ज कर Prashant Jagdev के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। बीजेडी के प्रवक्ता सस्मित पात्रा ने आरोप लगाया कि उन्होंने बूथ में मतदान कर्मियों पर हमला किया और फिर भुवनेश्वर की सांसद अपराजिता सारंगी की गाड़ी में छिपकर मौके से भाग गए। बता दें कि राज्य की छह लोकसभा सीटों और बयालीस विधानसभा सीटों के लिए शनिवार को एक साथ मतदान हुआ था। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।